नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारा यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे चिंता, उदासी, अकेलापन जैसी समस्या से कैसे बचें। दोस्तों, अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि आजकल उदासी, चिंता, अकेलापन जैसी समस्या लोगों में दिनों पर दिन बढ़ती जा रही है। सभी सुख सुविधा उपलब्ध होते हुए भी डिप्रेशन में चले जा रहे हैं। आखिर इसके पीछे का रहस्य क्या है? आज हम इसे बुद्ध की कहानी के माध्यम से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना देर किए।
बुद्ध की कहानी, डिप्रेशन और दुख का समाधान भूमि। एक समय की बात है जब भारत में एक राजा के घर में एक पुत्र हुआ। उनके पुत्र का नाम सिद्धार्थ था। सिद्धार्थ का जन्म राजा शुद्धोधन और रानी माया के घर में हुआ था। उनके जन्म के समय के बाद भिक्षु और विद्वानों ने कहा था कि यह बड़ा संयोग है, क्योंकि इस बच्चे में अद्वितीय गुण होंगे और वो सभी को धर्म की ओर प्रेरित करेगा। जब सिद्धार्थ बड़ा हो गया तो उनके पिता ने उन्हें एक सुखमय और आरामदायक जीवन देने का प्रयास किया। उन्हें सभी सुख सुविधाओं से लबालब किया गया, लेकिन फिर भी सिद्धार्थ के मन में एक अज्ञात आग थी जो उन्हें यह सोचने पर मजबूर करती थी कि जीवन का अर्थ क्या है और उसका उद्दीपन कैसे होगा। सिद्धार्थ का दिल उन सारे मानविक दुखों को महसूस करने लगा जो उनके आसपास थे। उन्हें अपने मन की गहराई में एक अज्ञात बात के लिए बार-बार तरसने लगा जिसे वो व्यक्त नहीं कर पा रहे थे। उनके पिता ने उन्हें सभी प्रकार की सुख साधनाओं से संतुष्ट करने का प्रयास किया, लेकिन सिद्धार्थ का मन वहां नहीं था। सिद्धार्थ ने अपने जीवन को और अर्थपूर्णता और सत्य की खोज में निवेश करने का निर्णय लिया। एक रात जब उन्होंने अपने पारिवारिक घर को छोड़ने का निर्णय लिया, तब उनके जीवन में एक नया अध्याय शुरू हुआ। उन्होंने एक साधु के रूप में अपने जीवन को समर्पित करने का निर्णय लिया, जिसका मुख्य उद्देश्य आत्मज्ञान और सत्य की खोज थी। सिद्धार्थ ने अपने दिनचर्या में ध्यान और तप का अभ्यास शुरू किया। वे विभिन्न ध्यान और योग की तकनीकों को सीखने और समझने लगे। उन्होंने भिक्षु बनने का निर्णय लिया और संवाद की बातचीत से दूसरों को भी सत्य और आत्मज्ञान की ओर प्रेरित करने का काम शुरू किया। सिद्धार्थ का जीवन उसकी यात्रा के दौरान कई मुश्किलों से भरा था। वे अनेकता के मार्ग में पड़े, अपने अंतरंग संघर्षों का सामना करते रहे। एक दिन वे एक गांव में पहुंचे जहां एक व्यक्ति को गंभीर रोग से पीड़ित होते देखा। उसका दर्शन देकर सिद्धार्थ ने अत्यंत दुख महसूस किया। वे ये समझने के लिए चाहते थे कि ये दुख कैसे कम किया जा सकता है और मनुष्य को सुख और शांति कैसे प्राप्त की जा सकती है। सिद्धार्थ ने अपनी तपस्या को और अधिक गहराई देने के लिए अपने आप को एक वृक्ष के नीचे बैठाया और वहां ध्यान करने लगे।
उन्होंने अपने जीवन के सभी पहलुओं को ध्यान में लाकर समझने का प्रयास किया। उन्होंने अपने मन की गहराई में जाकर उस अज्ञात बात को समझने की कोशिश की जिसे वह अपने मन में महसूस कर रहे थे। एक दिन ध्यान में डूबे हुए सिद्धार्थ को एक गहरे अनुभव का सामना हुआ। वे अपने अंतरंग स्वरूप को और भी गहराई से अनुभव करने लगे, जिससे उन्हें अद्वितीय ज्ञान की प्राप्ति हुई। उन्होंने देखा कि दुख और पीड़ा की मूल कारण मन की अवसादना और अनवरत चिंता में होती है। उन्होंने समझा कि मन को वश में करने और उसे नियंत्रित करने से ही सुख और शांति की प्राप्ति हो सकती है। सिद्धार्थ का इस अनुभव ने उनके जीवन को पूरी तरह से परिवर्तित कर दिया। वे बुद्ध के रूप में प्रसिद्ध हो गए, जिसका अर्थ होता है जागरूक या ज्ञानी। उन्होंने लोगों को मन की शांति, आत्मसमर्पण और अन्याय के खिलाफ लड़ने की महत्वपूर्णता की शिक्षा दी। उन्होंने बताया कि दुख और पीड़ा का मुख्य कारण हमारे मन की अनवरत चिंता और अनियंत्रित विचार हैं। बुद्ध ने ध्यान और विचार के माध्यम से मन को वश में करने का मार्ग प्रशस्त किया। उन्होंने सिद्ध किया कि संयमित और साकार मन की स्थिति में ही सुख की प्राप्ति संभव है। वे ने समझाया कि जीवन का उद्दीपन केवल बाहरी सुखों में नहीं है, बल्कि आंतरिक शांति और संतुष्टि का भी होना चाहिए। बुद्ध की कथा यहाँ विराम पर आ गई। बुद्ध ने अपने उद्दीपन का उदाहरण स्थापित किया कि आत्मज्ञान, संयम और अन्याय के खिलाफ लड़ाई में ही वास्तविक मुक्ति है। उन्होंने लोगों को योग और ध्यान के माध्यम से मन को शांत करने और संयमित जीवन जीने का मार्ग दिखाया। बुद्ध के उपदेशों और विचारों ने दुनिया को एक नई दृष्टिकोण दिया। उन्होंने बताया कि धर्म सिर्फ रिचुअल्स और पूजा में नहीं है, बल्कि धर्म अंतरंग शांति, संतोष और सहानुभूति का अनुभव है। बुद्ध की धर्म की मुख्य बातें दुनिया के लिए अब भी महत्वपूर्ण हैं। उनकी सिखाई गई ज्ञान की अवधारणाएं आज भी लोगों को आत्मविकास और सुख शांति की दिशा में मार्गदर्शन करती हैं। बुद्ध की कथा हमें यह सिखाती है कि जीवन का अर्थ और उद्दीपन सिर्फ भौतिक सुखों में नहीं है, बल्कि आंतरिक शांति, सम्यक संबोधन और संतुष्टि का होना चाहिए। दुख और पीड़ा का समाधान तब होता है जब हम अपने मन को वश में करके समाधान का अनुभव करते हैं। बुद्ध की कथा में हमें एक महान उदाहरण मिलता है कि समस्याओं और दुखों का सामना कैसे किया जाए और उन्हें कैसे परिवर्तित किया जाए। उनकी धार्मिक विचारधारा हमें संतुष्टि, सहानुभूति और समय की मूल्य की महत्वता को समझाती है। इस प्रकार बुद्ध की कथा दुख और पीड़ा के समाधान की महत्वपूर्ण शिक्षा देती है और हमें सत्य की ओर आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती है। उनके उपदेशों को अपनाकर हम अपने जीवन में सुख, शांति और समृद्धि की प्राप्ति कर सकते हैं। बुद्ध की कथा से हमें यह सीखने को मिलता है कि जीवन में दुख और पीड़ा सामने आने पर हमें उसका सामना कैसे करना चाहिए। बुद्ध ने बताया कि हमें अपने मन की स्थिति को संयमित रखना चाहिए और विचारों को नियंत्रित करना चाहिए। वे ये भी सिखाते हैं कि ध्यान, धारणा और ध्यान के माध्यम से हम अपने मन को वश में कर सकते हैं और दुख से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं।
बुद्ध की कथा हमें समझाती है कि सुख और शांति का मार्ग केवल बाहरी सुखों में ही नहीं है, बल्कि आंतरिक संतुष्टि और शांति में भी है। वे ये बताते हैं कि जीवन का अर्थ समझने के लिए हमें अपने आंतरिक स्वरूप की खोज करनी चाहिए और आत्मज्ञान प्राप्त करना चाहिए। बुद्ध की उपदेशों और धार्मिक विचारधारा से हमें सीख मिलता है कि हमें अपने जीवन को संतुष्टि और समृद्धि से भरने के लिए साधना, संयम और सेवा का मार्ग अपनाना चाहिए। उनके उपदेश हमें बताते हैं कि धर्म, संयम और सहानुभूति हमारे जीवन में कितना महत्वपूर्ण है। इस प्रकार बुद्ध की कथा हमें जीवन के वास्तविक अर्थ को समझने और सुखी और सहानुभूति से भरे जीवन की ओर अग्रसर होने का मार्ग दिखाती है। उनके उपदेशों को अपनाकर हम अपने जीवन को सकारात्मक और संतुष्ट बना सकते हैं और दुख से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। एक समय की बात है, एक गांव में एक युवक नामक राहुल रहता था। राहुल का चेहरा हमेशा हंसमुख और खुशमिजाज रहता था, लेकिन उसके अंदर के दर्द और उदासी की वाणी बातें छिपी होती थी। बचपन से ही राहुल को अपनी अपर्याप्तता और आत्मविश्वास की समस्या थी। उसे ऐसा लगता था कि वह नहीं मिल पाएगा, कुछ भी खास नहीं है। चाहे वो कितनी भी कोशिश करे, वो अपने अंदर की भारी उदासी को नहीं हटा पाता था। जब राहुल बड़ा हुआ तो उसकी आंतरिक संघर्षें और बढ़ गईं। उसे वहीं रहने की संतुष्टि नहीं होती थी जहां उसको सजीवता और खुशी मिलती थी। उसने अपने दोस्तों और परिवार से दूर हो लिया, अकेलापन को चुनते हुए। उसकी पहले उज्जवल मुस्कान की जगह अब एक रूखा सामर्थ्य हो गया था, जो उसकी अंदर की दुखी और खाली महसूस कराता था। एक दिन जब राहुल एक शांत नदी के किनारे अकेले बैठे थे, तो उन्हें एक बुजुर्ग साधु मिले। साधु की आंखों में शांति और दया की किरणें थीं। उनकी तीव्रता से प्रेरित होकर राहुल उनके पास गया और उनसे अपनी आंतरिक शांति के बारे में पूछने का साहस किया। साधु ने राहुल को प्यार से एक कहानी सुनाई, जो राहुल के जीवन को हमेशा के लिए बदल देने वाली थी। कई सालों पहले साधु ने शुरू किया, एक धनवान व्यापारी था जिसे अपने मन की संतुष्टि नहीं मिलती थी। धन, शक्ति और सम्मान सभी कुछ था, फिर भी उसका दिल उदास था। उसने खुशी की कुंजी के लिए खोजने की कोशिश की, लेकिन हमेशा उसे मिली, हमेशा उसे बाहर ही रही। एक दिन उसे एक ज्ञानी ऋषि के बारे में सुना। उसने खुशी की कुंजी को ढूंढने के लिए ऋषि के पास जाने का निश्चय किया। उसने एक कठिन यात्रा पर निकला और दिनों तक चढ़ाई की। अंत में उसने ऋषि के निवास स्थान पर पहुंचा। ऋषि ने व्यापारी का उसके आत्मानुभव को बताया, खुशी बाहरी दुनिया में नहीं है, बल्कि अपने अंदर है। ये संपत्ति या धन में नहीं मिलता, बल्कि अपने हृदय के आंतरिक आत्मा में होता है। व्यापारी गहरे विचार में पड़ गया।
उसने समझा कि उसने गलत जगह पर खोज की थी। ऋषि के उपदेश से प्रेरित होकर व्यापारी अपने घर लौटा नए उद्देश्य के साथ। जैसे ही उसने जीवन की साधारण खुशियों का आनंद लेना शुरू किया, व्यापारी ने महसूस किया कि वास्तव में खुशी बाहरी वस्तुओं के पीछे नहीं है, बल्कि जीवन के साधारण क्षणों के मूल्य का मूल्यांकन करने में है। राहुल ने साधु की कहानी को ध्यान से सुना और उसने उसके महत्वपूर्ण संदेश को समझा। उसने समझा कि जैसा कि व्यापारी ने सीखा, वास्तव में खुशी और आनंद हमारी भीतरी शांति और संतुष्टि में है। उस दिन से राहुल ने अपने जीवन को बदलने का निर्णय किया। वो आत्मज्ञान और आंतरिक शांति की ओर एक यात्रा शुरू कर दी। ध्यान और स्वाध्याय के माध्यम से वो अपने आंतरिक संघर्षों का सामना करने लगा और धीरे धीरे उसने अपने जीवन की नई दिशा को प्राप्त किया। धीरे धीरे राहुल ने अपने अंदर की आंतरिक शांति को प्राप्त किया। उसकी आत्मा का भारी दर्द कम हो गया और उसकी आंतरिक रोशनी ने उसकी जीवन की अंधकार को हटा दिया। वह अपने आत्म संतुष्टि का आनंद लेने लगा और उसका चेहरा फिर से मुस्कुराने लगा। राहुल ने धीरे धीरे आत्म शांति का मार्ग चुना और उसने अपने जीवन को पूर्णतः बदल दिया। वो सीख गया कि जीवन की सच्ची खुशियां और शांति सिर्फ बाहरी वस्तुओं में नहीं, बल्कि अपने अंदरीय स्वाध्याय और सम्यक विचार में छिपी होती हैं। राहुल की आत्मा में नई ऊर्जा के साथ वह अपने जीवन की नई दिशा में आगे बढ़ने लगा। उसने अपने आसपास के लोगों की मदद करने और उनके साथ समय बिताने का निश्चय किया। वो अपने अंदर की खोई हुई खुशी को पुनः पा लिया और अपने जीवन को एक नई ऊंचाइयों पर ले जाने का संकल्प किया। धीरे धीरे राहुल की सकारात्मक ऊर्जा और आत्मविश्वास ने उसे सफलता की नई ऊंचाइयों तक पहुंचाया। उसका हर कार्य अब प्रेम और सेवा के साथ किया जाता था और उसने अपने आसपास के लोगों के जीवन में खुशियों के साथ खुशियां बांटने का महत्व समझा। धीरे धीरे राहुल की जीवन की दिशा बदल गई। उसने समझ लिया कि वास्तव में खुशी और संतुष्टि उसे उसी व्यक्ति के अंदर मिलती है जो अपने मन को संयमित रखता है और अपने कार्यों में प्रेम और समर्पण से काम करता है। राहुल की कहानी हमें यह सिखाती है कि जीवन की सच्ची खुशी और संतोष सिर्फ बाहरी सुखों में नहीं होती, बल्कि वो अंदरीय आत्म जागरूकता, संवेदनशीलता और सेवा के माध्यम से प्राप्त की जा सकती है। ये हमें याद दिलाती है कि सच्ची खुशी और संतोष जीवन के हर क्षण में मौजूद है। हमें बस उसे पहचानने की जरूरत है और उसे स्वीकार करने के लिए तत्पर रहना है। राहुल की कहानी हमें यह बताती है कि हम सभी में आत्मविश्वास, सहानुभूति और प्रेम की शक्ति है, जो हमें अपने दुखों से निकालकर खुशियों की ओर ले जाती है।
दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। यदि वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास यह जानकारी पहुंच सके। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहे, सुरक्षित रहे, मस्त रहे। धन्यवाद।